जय हिंद दोस्तों, तो हम लोग पहुंच चुके हैं 6.2 टॉपिक में और आज का हमारा टॉपिक है private sector participation in education system. तो एजुकेशन के ऊपर हमने ऑलरेडी दो तीन टॉपिक कर रखा है। मेरे पास एडुकेट अमाउंट ऑफ डेटा है, मेरे पास adequate amount of way ahead का पॉइंट्स है, मेरे पास स्कीम्स का नाम है, सब कुछ है। नेशनल एजुकेशन पॉलिसी करके रखा हुआ, तो बहुत सारा पॉइंट एजुकेशन के ऊपर ऑलरेडी करके रखा हुआ। तो हम देखेंगे जो हमारे लिए इंपॉर्टेंट है बस उसी को नोट, नोट डाउन करेंगे, ज़्यादा टाइम वेस्ट नहीं करेंगे इस टॉपिक पे, ठीक है। तो बेसिकली यहाँ पर बताया गया कि किस तरीके से प्राइवेट सेक्टर पार्टिसिपेट करेगा एजुकेशन सिस्टम में और इसको किस तरीके से हम लोग इम्प्रूव कर सकते हैं, ठीक है। ओके, तो यहाँ पर बताया कि दो तरीके से हम लोग प्राइवेट सेक्टर को इसमें इंक्लूड कर सकते हैं। पहला जो है लॉन्ग टर्म कॉन्ट्रैक्ट के थ्रू और दूसरा जो है फ्रेंचाइजी के थ्रू, ठीक है। कि सरकार आपको फ्रेंचाइजी दे देगा कि आप जो है अब ये वाला स्कूल को संभालिए, आपको इतना इतना पैसा लगेगा, ठीक है। इस तरीके से फ्रेंचाइजी दे सकता है, ठीक है। तो इसमें हम लोग देखेंगे कि अभी नीड क्या है, need for the participation of private sector, क्यों हम लोग चाहते हैं कि प्राइवेट सेक्टर पार्टिसिपेट करे। देखिए इंडिया जो है तीन percent of the GDP education sector में कंट्रीब्यूट करता है, लेकिन हमारा नेशनल एजुकेशन पॉलिसी तो 2021 का है, उसमें बताया गया कि हम लोग 6% करेंगे। तो इतना पैसा सरकार के पास लाने के लिए, सरकार के पास इतना पैसा है नहीं, तो बोल रहे हैं कि अगर प्राइवेट सेक्टर को हम लोग बुलाएंगे तो वो लोग अब थोड़ा सा इन्वेस्टमेंट करेंगे तो हम लोग का थोड़ा सा पैसा इसमें आएगा, तो अच्छे से हम लोग हम लोग का एजुकेशन सिस्टम इंप्रूव करेगा। इंप्रूविंग क्वालिटी ऑफ एजुकेशन, क्योंकि हम लोग जानते हैं कि प्राइवेट सेक्टर अच्छा एजुकेशन देती है तो हम लोग का जो क्वालिटी है वो भी अच्छा होगा। Growing importance of industry academia linkage, क्योंकि हम लोग जानते हैं कि हमारा जो कॉलेज में पढ़ाई होता है और जो जॉब का रिक्वायरमेंट है वो बिल्कुल ही डिफरेंट है, इसीलिए सबके सब डिग्री लेके घूमते रहते हैं लेकिन जॉब नहीं मिलता। अगर आपके पास adequate amount of extra skills नहीं है आपको जॉब नहीं मिलेगा, ठीक है। तो इसको इंप्रूव करने की जरूरत है और इसके लिए हम लोग को प्राइवेट सेक्टर को लाने की जरूरत है, क्योंकि वो लोग, वो लोग चीज़ें इनोवेट जल्दी अच्छे से करते हैं, गवर्नमेंट काफ़ी स्लो है इनोवेशन में, ठीक है। चैनलाइजिंग प्राइवेट फिलांथ्रोपी, अगर कोई फिलांथ्रोपी करना चाहता है, फिलांथ्रोपी का मतलब है तो डोनेट करना चाहता है, कोई प्राइवेट बंदा है, अगर, अगर वो चाहता है कि हम, हम ये वाला स्कूल को ठीक करना चाहते हैं तो बहुत ईजी वे नहीं है। अगर हम उसको प्राइवेटाइज कर देंगे तो सामने वाला बंदा आसानी से उसमें इन्वेस्ट कर देगा, इन्वेस्ट कर पाएगा और आरा, आराम से उसको इम्प्रूव कर पाएगा अपने, अपने आसपास के स्कूल्स को, ठीक है। Issues faced by Indian education sector due to participation of private sector. अगर पार्ट, ये तो फायदा हुआ कि अगर प्राइवेट सेक्टर आएगा तो क्या क्या फायदा होगा। आप इसमें बहुत सारा पॉइंट डाल सकते हो, जिस तरीके से प्राइवेट सेक्टर जो है हम लोग का मैनेजमेंट के लिए जाना जाता है। प्राइवेट सेक्टर मैनेज, मैनेजमेंट काफ़ी अच्छे तरीके से करता है, काफ़ी इफिशिएंट होता है, आप ये जान सकते हो, और काफ़ी जो है क्विक डिसीजन लेता है। जैसे गवर्नमेंट में डिसीजन बहुत ही स्लो होगा। अगर आपको मान लीजिए कि स्कूल में एक बाथरूम भी बनाना है तो आपको लंबा परमिशन लेके जाना पड़ेगा, डीएम साहब से साइन करा के लाना पड़ेगा, लंबा प्रोसीजर है। लेकिन अगर आप प्राइवेट सेक्टर को देते हैं फटाफट काम होगा, ठीक है। तो इफिशिएंट होता है, क्विक डिसीजन होता है, बहुत सारा पॉइंट आप ऐड कर सकते हो जब भी प्राइवेट सेक्टर का पॉइंट आपको समझ में आता है, ठीक है।
ओके, अब इश्यूज क्या है, देखिए एक्सक्लूजनरी एजुकेशन तो है कि रिच स्टूडेंट्स को प्रमोट की जाएगी, क्योंकि, अ, प्राइवेट सेक्टर जो काम करेगा तो प्रॉफिट कमाने के लिए काम करेगा, और जो प्रॉफिट कमाने का के लिए काम करेगा तो सिर्फ और सिर्फ रिच स्टूडेंट्स को लिए वो काम करेगा, ठीक है, पुअर स्टूडेंट्स को एक्सक्लूड की कर दिया जाएगा, ठीक है। कमर्शलाइजेशन ऑफ एजुकेशन, कमर्शलाइज की जाएगी इसको, ठीक है, बेचा जाएगा इसको, आप जितने ज़्यादा पैसा देंगे, मतलब ये दोनों पॉइंट काफ़ी सिमिलर है, ठीक है। इनएफिशिएंट रेगुलेशन, क्योंकि, अ, अभी भी corrupt practices within regulatory agencies like UGC and AICTE has often been reported. ये बहुत ही करप्ट एजेंसीज हैं, तो, अ, मतलब काफ़ी बार इसको रिपोर्ट की जाती है कि यहाँ पर करप्शन हो रहा है, तो ये अच्छे से अभी रेगुलेट नहीं कर पा रही। प्राइवेट सेक्टर आएगा तो और ज़्यादा करप्शन का चांसेस बढ़ सकता है, ठीक है, क्योंकि वो लोग, अ, प्रॉफिट कमाने के चक्कर में रहते हैं और प्रॉफिट कमा-, कमाने के चक्कर में ज़्यादा करप्शन करेंगे, ठीक है। Negative perceptions, objectives do not have considerably overlap, क्योंकि प्राइवेट सेक्टर का जो ऑब्जेक्टिव है और, अ, हमारा जो गवर्नमेंट सेक्टर का जो, अ, ऑब्जेक्टिव है, दोनों काफ़ी डिफरेंट होगा। गवर्नमेंट चाहेगी कि हम लोग सोशल काम करें, पैसा लॉस हो कोई दिक्कत ना, प्राइवेट सेक्टर को चाहिए प्रॉफिट, ठीक है, तो जो ऑब्जेक्टिव है दोनों का ओवरलैप नहीं हो रहा है, ठीक है। Okay, black money, black money को वाइट करने का बहुत ही बेहतरीन तरीका हो सकता है एजुकेशन सेक्टर, क्योंकि यहाँ पे, क्योंकि ये जो सर्विस सेक्टर है और कोई भी सर्विस सेक्टर हो ब्लैक मनी को वाइट करने में काफ़ी ईजी होता है। जैसे मान लीजिए कि आप फेक टीचर डाल दीजिए कि हम, हम जो है 20 टीचर रख रहे हैं और फेक रहेगा, मतलब उसका बस नाम वाम रहेगा और हर महीना उसके आप, उसके लिए आप सैलरी, सैलरी उसको निकालिएगा, ठीक है। तो आप उसको अपना खर्चा में दिखा दीजिएगा कि देखिए हम इतना खर्चा वर्चा किए हैं और गवर्नमेंट से उतना पैसा ले लीजिएगा, ले लीजिएगा, मतलब जो भी रूल्स होगा उसके अकॉर्डिंगली। तो आप हो सकता है उसमें टैक्स बेनिफिट ले लें, हो सकता है गवर्नमेंट से पैसा ले लें, तो बहुत सारे तरीके हैं उससे पैसा कमाने का, ठीक है। तो इस तरीके से ब्लैक मनी को वाइट की जा सकती है। ओके, देखिए स्टेप्स क्या क्या लिया है गवर्नमेंट, बेसिकली बहुत सारे स्टेप्स है, बहुत सारी स्कीम्स का हम, हमें नाम याद ऑलरेडी है, ठीक है। मैं उसका लिंक नीचे डाल दूंगा, जो भी मैंने एजुकेशन सेक्टर के ऊपर टॉपिक्स कर रखा है, तो आपको इजी, इजी हो जाएगा। तो यहाँ पर देखिए 2009 में जो एक्ट आया था उसमें बताया गया था कि हर एक प्राइवेट सेक्टर, हर एक प्राइवेट कॉलेज, हर एक प्राइवेट स्कूल्स में मैंडेटरी कर दिया जाए कि 25% सीट जो है एंट्री लेवल में मार्जिनलाइज्ड स्टूडेंट्स के लिए, मार्जिनलाइज्ड चिल्ड्रंस के लिए रिजर्व रखा जाए, ठीक है, आप ये कर सकते हो। और इंस्टीट्यूट, इंस्टीट्यूट्स ऑफ इमिनेंस, आपको पता होगा कि यहाँ पर, अ, 10 प्राइवेट स्कूल और सॉरी 10 प्राइवेट कॉलेज और 10 पब्लिक कॉलेज को इंस्टीट्यूट ऑफ इमिनेंस का दर्जा दिया गया। इमिनेंस मतलब काफ़ी बेहतरीन, ठीक है, तो आप ये कर सकते हो। लेकिन इसमें आप एक ड्रॉबैक है, इसमें लिख सकते हो कि अभी जो जियो करके जियो कोई स्कूल खोलने वाला है, ठीक है, तो उसको भी एक इंस्टीट्यूट ऑफ इमिनेंस का दर्जा दे दिया गया, अभी खुला भी नहीं है उसको दर्जा दे दिया गया, ठीक है। तो ये आप इसमें ड्रॉबैक लिख सकते हो। और एजुके-, एजुकेशन पॉलिसी जो हमारा आया है वो तो काफ़ी बेहतरीन पॉलिसी है, उसको इम्प्लीमेंट करना होगा। और जो, जो भी उसमें स्कीम्स लाई गई है, जो भी इस-, इसमें स्कीम्स लाने की बात कही गई है, सब कुछ कर सकते हो। जैसे मैं, मैं एक दो एग्जाम्पल दे दूँ, उसमें बताया गया है कि हम लोग एकेडमिक, एकेडमिक बैंक बनाएंगे, ठीक है, एकेडमिक बैंक बनाएंगे जहां पर अपना क्रेडिट को आप स्टोर कर सकते हो, ठीक है। इस तरीके के बहुत सारे चीज़ें हैं जो बहुत बेहतरीन है। आप कभी भी इन और आउट कर सकते हो, मतलब कभी भी मन, मन किया तो आप एग्जिट कर सकते हो, कभी भी मन किया तो आप वो अंदर आ सकते हो। मतलब मान लीजिए कि आपको, अ, दो साल पढ़े हो आप, आपका चार साल का कोर्स है मान लीजिए, आप दो साल पढ़े हो, फिर आपको कुछ काम आ गया, घर में कुछ बीमार हो गया, साल भर के लिए पढ़ाई नहीं की, ठीक है, तो आप तीसरा एक साल के बाद वापस जा सकते हो, आप इन कर सकते हो, ठीक है, इस तरीके से आप कर सकते हो, ठीक है। एफ डी आई इसमें हंड्रेड परसेंट एफ डी आई है। एफ डी आई का मतलब होता है फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट। बाहर से अगर लोग काम, लोग उसमें इन्वेस्ट करना चाहते हैं किसी स्कूल में, तो हंड्रेड परसेंट उस स्कूल को एक्वायर कर सकते हैं वो लोग, ठीक है। वे अहेड में बेसिकली, अ, कॉम्प्रिहेंसिव पॉलिसी चाहिए, ठीक है, ये तो कॉमन पॉइंट है। रेगुलेटरी एनवायरनमेंट को अच्छा करना चाहिए हम लोग को, अ, पॉलिटिशियंस को मोटिवेट करना चाहिए, ठीक है, और एनजीओ जो है, सिविल सोसाइटी है, इन लोग को अगर आगे आना, आगे आना पड़ेगा ताकि गांव में अच्छी एजुकेशन लोगों को दे सके। सीएसआर का होता है, सीएसआर का फुल फॉर्म होता है कॉर्पोरेट सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी। हम लोग कॉर्पोरेट्स को भी, अ, अ, मोटिवेट कर सकते हैं, कॉर्पोरेट को भी हम लोग इंक्लूड कर सकते हैं, मोबिलाइज कर सकते हैं कि आप लोग भी आइए स्कूल फॉर एजुकेशन में हल्का फुल्का कंट्रीब्यूशन कीजिए, ठीक है। Uh, private sector is often receive, sorry, reward for its managerial, managerial efficiencies and high skilled administrative abilities. तो ये कॉर्पोरेट सेक्टर जो है, प्राइवेट सेक्टर जाना जाता है कि उसका, उसका मैनेज करने का जो स्किल्स है, उसका इफिशियंसी के कारण वो जाना जाता है, एडमिनिस्ट्रेटिव एबिलिटीज के कारण जा-, जाना जाता है, तो उसको हम लोग यूज कर सकते हैं अच्छी तरीके से। Financial assistant to selected students for, uh, from under privileged backgrounds, तो ये कर सकते हैं हम लोग, जो गरीब बच्चे हैं उनको फाइनेंशियल असिस्टेंट दे सकते हैं जो प्राइवेट सेक्टर में पढ़ने के लिए, ठीक है। कॉन्क्लेव्स एंड इन्वेस्टर समिट ये तो कर सकते हैं बेसिकली, जो भी प्राइवेट सेक्टर को, अ, प्राइवेट सेक्टर को पार्टिसिपेट करने के लिए हम लोग इन्वेस्टर समिट कर सकते हैं ताकि वो लोग पार्टिसिपेट करें और हम लोग का जो गवर्नमेंट स्कूल्स है वो इम्प्रूव हो सके, ठीक है। यहाँ पर कुछ एक news आप याद कर सकते हो या फिर, अ, बेसिकली, अ, यहाँ पर कुछ एक स्कीम्स के बारे में दिया हुआ, ठीक है। एनसीएफ, एनसीएफ देखिए यहाँ पर दिया हुआ national curriculum framework, national curriculum framework basically ये सिलेबस होता है, ठीक है। कमेटी विल डेवलप फोर एनसीएफ, चार तरीके के सिलेबस को डेवलप की जाएगी स्कूल के लिए, अर्ली चाइल्ड, चाइल्डहुड केयर के लिए और टीचर के लिए और एडल्ट के लिए, चार तरीके के करिकुलम को डिजाइन की जाएगी, ठीक है। NCF was prepared last in 2005 और अभी वापस से नेशनल एजुकेशन पॉलिसी के अंडर में ये प्रिपेयर की गई है, ठीक है। यहाँ एक बहुत इंपॉर्टेंट hundred percent gross enrolment ratio is in school education by 2030, ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है जो कंक्लूजन में हम लोग यूज कर सकते हैं। So this is the best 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 point I can use in conclusion. So ये हमारा टॉपिक खत्म हो गया। अ, मैं सारे वीडियोस का लिंक नीचे डाल दूंगा जिससे आपको हेल्प हो जाए। और एजुकेशन के ऊपर अगर आपको दो तीन वीडियो अगर आप देख लोगे तो मुझे लग, नहीं लगता है कि एजुकेशन के ऊपर अगर किसी भी तरह का क्वेश्चन पूछेगा तो आप आंसर कर सकते हो। Just start answer writing in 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 the sector of education. अगर कोई भी क्वेश्चन मिले just start answer writing. So will meet in the next video. Feminization of agriculture, ये टॉपिक मैंने ऑलरेडी uh, कर रखा था, बहुत पहले किया था मैंने, दो तीन महीना हो गया शायद। इस पर मैंने आंसर राइटिंग भी किया हुआ है शायद, तो वहाँ से मैं देखूंगा जो डेटा वहाँ पर है मैं उस पर इंक्लूड कर दूंगा, क्योंकि मैं दोबारा कोई डेटा एक्स्ट्रा याद नहीं करने वाला। एक डेटा ऑलरेडी मेरे पास है तो मैं इसको ओवरबर्डन नहीं करने वाला हूँ, ठीक है। So will meet in next, will meet in the next video. Thank you for listening.